नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो देखिए दोस्तों, नया vlog, नई शुरुआत, नया दिन, और टाइम हो चुका है सवा नौ। तो देखते हैं Ashu क्या कर रही रसोई में। मैं बैक कैमरे से दिखा दूं।
हेलो, आ जाओ जी, नाश्ता कर लो सब।
क्या बना दिया आज? क्या बना दिया आज?
रोटी आपकी फेवरेट, और क्या, आप तो रोटियां पर टूटो, और क्या चाहिए आपको?
हाँ, पराठे पराठे नुकसानदेह पराठे नहीं बढ़िया रहते।
हाँ, तो फिर रोटी बना दी, दही है, ये देखो दही जमा दी थी।
अरे वाह गजब,
दही तो रोज ही मिले है अब तो आपको, अब भी कोई शिकायत तो नहीं है?
नहीं शिकायत कुछ नहीं, रोटी और दही मजा ही तो आ जा।
तो जी सुबह का जो नाश्ता हुआ है हमारा सिंपल सा ही हुआ है, दही और रोटी। अब मैं दही नहीं खाती सुबह के टाइम, ये दोनों भाई खाएंगे दही और रोटी। और गुड्डू चली गई है स्कूल क्योंकि आज उसका है पेपर, वो तो सुबह ही चली गई थी, ईसू की आज छुट्टी, तो बस यही करेंगे नाश्ता।
तो चलो करते हैं नाश्ता भाई, आ जाओ आप भी कर लो।
तो नाश्ता करने के बाद बस फिर मैंने किचन का काम कर लिया था। तो ये मक्खन रखा था, जो मलाई थी वो मैंने जमा दी थी और इसमें से बनाना था मक्खन। और आज पता नहीं क्या तो हुआ क्या नहीं हुआ था, तो इसको मैंने लगभग आधा घंटे तक पूरा फेंटा अच्छे से, पानी भी डाल दिया इसमें, लेकिन ये मक्खन नहीं आया। काफ़ी मेहनत करी और मेरा हाथ में भी दर्द हो गया था, लेकिन फिर मैंने रख दिया थोड़ी देर बाद। फिर एक घंटे बाद फिर मैंने कोशिश करी, फिर बुलोया इसको हाथ से, इससे ही रही से फिर नहीं बुला, तो फिर मैंने रख दिया। ऐसे ही आज मतलब काफ़ी टाइम लग गया। आज ऐसा पहली बार हुआ मेरे साथ कि ये मक्खन आया नहीं, मतलब मलाई बुली नहीं और मक्खन नहीं निकला इसमें से। तो फिर अब है दोपहर का टाइम, मैंने रख दिया था। मैंने सोचा मैं तो थक गई, हाथ में भी दर्द हो गया घुमाते घुमाते, और आपको पता ही है कि मुझे सर्वाइकल की दिक्कत हो रही बहुत ज़्यादा। तो फिर मैंने सोचा चलो रख देती हूँ। फिर अब है दोपहर का टाइम खाना बनाने का, और ये भी आ गए थे। मैं इनको बोल रही थी कि आप कर दो इसे मक्खन को, मेरा तो हाथ दुखने लगा, मेरे से तो ये हुआ नहीं। तो फिर ये आ गए, कहने लगे चलो मैं बुला मतलब बलो देता हूँ। हमारे यहाँ बलोना ही बोलते हैं, जो दही और मक्खन वगैरह जो लस्सी बलोते हैं उसको बलोना ही बोलते हैं। तो यहाँ बस मैंने इसमें हल्का सा गुनगुना पानी करके डाल दिया है और बस इन्होंने फेंट दी इसको अच्छे से और मक्खन आ गया था। इनको भी मतलब पाँच दस मिनट ही लगी, ज़्यादा तो ज़्यादा नहीं लगी। तो खैर जैसा कैसा मक्खन निकल गया। और इधर आज मुझे बनाने हैं मूली के पराठे, तो मैं उसकी करने लगी थी तैयारी, मूली छील रही थी तो तब तक इन्होंने मक्खन निकाल दिया। तो मूली मेरी छिल गई है और मैंने कर दी है कद्दूकस। अब उसमें रख दूंगी थोड़ी देर नमक मिला के, जिससे उसका जो पानी है अच्छे से निकल जाए। तो नमक लगा के मैंने उसमें रख दिया। अब बस ये मक्खन भी बुल गया था, तो मैंने सोचा चलो अब ये भी इसका भी काम कर देती हूँ, क्योंकि जब तक कोई भी काम बीच में पड़ा रहता है तो काफ़ी मतलब दिमाग ऐसा ही रहता है कि ये भी काम पड़ा, ये भी। और फिर ये मक्खन वगैरह जो कुछ करते हैं ना तो इसमें बर्तन भी काफ़ी बन जाते हैं। तो मैंने मक्खन को पहले अच्छे से धो लिया कई बार और फिर रख दिया है साथ साथ उसे गर्म करके। वैसे तो मैं पिघला के रख देती हूँ, अगले दिन गर्म करती हूँ, लेकिन मैंने सोचा चलो आज इसे साथ साथ ही इसका काम कर देती हूँ, इसे आ, मतलब इसका जो घी है वो भी बना के रख देती हूँ साथ साथ ही, वरना कल को फिर करना पड़ेगा। आज सुबह से तो लगी हुई इसमें। तो यहाँ मैंने रख दिया है घी घी को गैस पर पकने के लिए, और जब तक बस फिर ये मूली के जो पराठे बनाऊंगी उसके लिए मैं ये तैयार कर लूँगी मसाला। और मैंने मूली को निचोड़ लिया है, नमक लगा के रख दिया था, तो देखिए काफ़ी सारा पानी निकल गया। और जब पानी निकल जाता है तो जो मसाला होता है ये मूली का बहुत अच्छा बनता है। तो ये पानी मैंने निचोड़ दिया, काफ़ी सारा निकल गया था। और अब बस इसमें डाल दूंगी मसाले। मसाले वही जो सभी पराठों में डालते हैं, इसमें मैं प्याज वगैरह कुछ नहीं डालती, बस इसमें मैंने नमक, मिर्च और धनिया, हरी मिर्च, धनिया पाउडर, यही सब मसाले डाल दिए और थोड़ा सा डाल दिया गरम मसाला और काली मिर्च का पाउडर। तो ये सारी चीज़ें डाल दी। और प्याज वगैरह मूली के पराठे में डालते, कोई तो डालता है लेकिन मैं नहीं डालती क्योंकि हमें अच्छे नहीं लगते। और इधर देखिए ये घी भी पक के तैयार हो गया, बन गया है और मैंने इसको रख दिया था, तो थोड़ी देर बाद ठंडा हो गया ये। अब मैं इसको छान के रख दूँगी। अगर ज़्यादा ठंडा हो जाएगा फिर दोबारा से गर्म करना पड़ेगा क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है और जम जाता है। तो यहाँ मैंने घी बना के तैयार कर दिया और ये लगभग एक हफ्ते का है और आधा किलो से थोड़ा ज़्यादा ही है। और बहुत ज़्यादा तो मैं ये नहीं करती कि बिल्कुल ही मलाई सारी उतार देती हूँ, जितना मतलब दूध बचता है वही रात को रख देती हूँ फ्रिज में, और जितनी उतरती है मलाई उतार लेती हूँ। यह नहीं कि बिल्कुल ही मतलब उसे सुबह ही रखो और सारा ही निकाल लो, तो इस तरह मैं इतना ज़्यादा वो नहीं करती। और जितना भी है चलो उसमें आराम से काम चल जाता है। तो अब आ गई हूँ बस मैं पराठे बनाने में। और पराठे के लिए मैंने पहले छोटी छोटी दो लोई ले ली, उनकी छोटी छोटी रोटी बना ली। अब जो मसाला बन बना कर तैयार किया वो भर लिया, एक रोटी के ऊपर रख लिया और दूसरी उसके ऊपर रख दी और फिर दोनों को बना दिया है बेलन से। और बहुत ही अच्छे पराठे बनते हैं इस तरीके से। और मैं आपको बता दूं जो मूली के पराठे हैं वो मेरे से सिंगल बिल्कुल नहीं बनते, मैं बहुत कोशिश करती हूँ बनाने की, और बस मैं फिर सोचती हूँ कि <laughs> टाइम वेस्ट करने से तो ज़्यादा अच्छा है कि मैं डबल ही बना लूँ। और डबल पराठे भी अच्छे लगते हैं। और सबसे बड़ी बात है इसमें मसाला ना बहुत अच्छे से भर जाता है डबल में। और मैं आपको भी बता देती हूँ ये टिप्स कि अगर आपसे सिंगल पराठे ना बने तो डबल बना ले, और डबल ना तो फटते बिल्कुल भी और ना मसाला निकलता इनमें से और ना ही कोई परेशानी होती है, और मसाला भी अच्छे से भर जाता है ज़्यादा ज़्यादा। तो यहाँ इसी तरीके से बस मैंने सारे पराठे बना लिए और बहुत ही टेस्टी पराठे बने थे। तो मैं बस लगातार बनाती रही और इनको भी बोल दिया था सबको कि खा लो, और उनको देती रही। इसके पापा भी, चाचू गुड्डू भी आ गई थी स्कूल से और ईशू भी। तो सब बैठ गए हैं खाने के लिए और मैंने फटाफट से मूली के पराठे बना दिए हैं। और आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। अगर आपसे नहीं बनते पराठे तो आप डबल बनाएं, बहुत अच्छे लगते हैं। ये नहीं कि हम सिंगल नहीं बना सकते तो बनाना छोड़ दो, ऐसा नहीं है। मेरा कोई भी काम हो कि अगर मेरे से कभी भी मैंने कोशिश कर ली मूली के पराठे सिंगल बनाने की, लेकिन बिल्कुल नहीं बनते, मैं फिर डबल ही बना लेती हूँ। कैसा लगा पराठा तुम्हें?
बढ़िया बन रहे बिल्कुल।
अरे ईसु को अच्छा लगा। और दो तो यहाँ बैठे हैं खाने के लिए और दो बैठे अंदर, यूं नहीं सारे एक जगह बैठ जाए, दो अंदर बैठे। और अचार तो आप बढ़िया हो रहा होगा ये खाने का, है?
तो खाऊं मैं ही और
<laughs> एक आधा भी इसमें खा लूं, खट्टा लगा है वो। मुझे तो बस मिर्च का अचार अच्छा लगा और कोई अचार नहीं अच्छा लगता मुझे।
नहीं बढ़िया हो रहा अचार।
हाँ, मिर्च का भी वो हो जाएगा, रात धूप में भी नहीं रखा गया। तो ये तो कह रहे जी अच्छे बने पराठे, अब अंदर दो सदस्य अंदर बैठे, हमने पूछ लेते हैं। ये बैठे दो, आप अपना व्यू दोगे कुछ दोनों?
बहुत अच्छे पराठे बने, बहुत दिन में खाए आज, बड़े टेस्टी टेस्टी।
कई दिन से सोच रही थी मैं बनाऊंगी, लेकिन गुड्डू की वजह से ही नहीं बनाई। गुड्डू नु कहती मम्मा ना मूली के ना बनाइयो, ये सब ज्यादा पसंद नहीं है, आज इसने खा लिया है। आज तो यूं कह रही कि मम्मा बहुत अच्छे बन रहे। तो जब खाते हैं जब ही तो पता चल गया, पहले ही बता दो कि हमें नहीं खाना कुछ भी, है ना। जब बनाओ तो टेस्टी बनेंगे तो फिर खाए भी जाएंगे। कन्हैया तुझे कैसे लगे?
बढ़िया लग रही है।
असल में कन्हैया को हो रहा कोल्ड बहुत ज्यादा है, वो चाय के साथ खा रहा, उसका दही <laughs> दही उसकी बंद है तो इसलिए वो चाय के साथ खा रहा, उसका टेस्ट अलग है। तो जी रिजल्ट तो अच्छा आया बनने के बाद, और बस अब मैं भी खा लेती हूँ। तो मैंने भी खाना खा लिया था और खाना खाने के बाद अब कर रही हूँ मैं किचन की क्लीनिंग। और बस सारा सामान देखिए ऐसे ही पड़ा है, पूरा स्लेब फैला हुआ, तो ये सारा साफ कर दूंगी, सारा संगवा दूंगी सामान जो जहाँ धरना है। और खाना खा लेते हैं ना तो ये सारा काम उसी के बाद होता है, अगर बीच में कर दो और फिर बार बार रखते हैं तो एक मतलब बार बार फिर काम फैल जाता है। तो यहाँ बस उसके बाद मैंने सारे स्लेब की, गैस की क्लीनिंग कर दी है अच्छी तरीके से। और जब पराठे वगैरह बनाते हैं तो इसमें ज़्यादा फैल फैल जाता है सामान बहुत, और गैस वगैरह भी थोड़ा सा ज़्यादा ही गंदा हो जाता है। तो यहाँ बस मैंने कर दिया और गर्म पानी रख दिया है बर्तनों के लिए, क्योंकि गर्म पानी डाल के बर्तन धोते हैं तो अच्छे से धुल जाते हैं, ये नहीं चिकनाहट नहीं रहती और एक जल्दी जल्दी बन जाते हैं। वरना तो अगर आप गर्म पानी ना डालो वैसे डालो तो जो घी वगैरह है वो जमा भी रह जाता है और बार बार मतलब ज़्यादा टाइम लगता है बर्तन मांजने में। तो मैं इसी तरीके से कर देती हूँ फटाफट से सारे बर्तन साफ। तो यहाँ बस सारे बर्तन हो गए हैं मेरे, और उसके बाद बस फिर मैंने सिंक वगैरह भी धो दी। वैसे तो आंटी धो देती है सुबह के टाइम, लेकिन यह है कि अपने हाथ का काम करा हुआ अलग ही होता है। तो कभी कभी मुझे लगता है कि थोड़ी गंदी सी हो रही, वे कभी धो देती हैं कभी छोड़ देती हैं, तो फिर मैं अपने आप ही धो लेती हूँ। तो यहाँ जो स्लेब है, सिंक है, ये मैंने सारा धो दिया और जो किचन की क्लीनिंग है वो कर दी है सारी। तो अब मैं आ गई हूँ ऊपर, और गुड्डू के पापा और ईशू दोनों आ गए थे, पहले ही धूप में बैठे थे ऊपर ही, तो मैं लेट गया है, शायद सो भी गए हैं। तो मैं आ गई थी, थोड़ी देर मैंने रेस्ट किया। उसके बाद फिर मिर्च रखी हुई थी मैंने धूप में सूखने के लिए, कल भी रखी थी आज भी, और ये थोड़ी गिल्ली सी लग रही थी मुझे, मतलब पीसने वाली नहीं, दो दिन हो गए थे इनको धूप में रखे, ज़्यादा सूखी नहीं थी। तो फिर मैंने इनको साफ़ कर दिया। उसके बाद फिर मैंने आ गई मैं नीचे और फिर अब पीस दूंगी, क्योंकि गरम गरम मिर्च को पीसते हैं ना तो अच्छी पिस जाती है, अगर ठंडी हो जाती है तो फिर इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं पिसती। तो यहाँ बस साथ साथ मैंने मिर्च भी पीस दी है। और जो छोटे मोटे काम बहुत सारे हो जाते हैं, ये नहीं कि एक ही काम हम जैसा खाना बनाते हैं वही, वो तो हम चलो आपको दिखा देते हैं, लेकिन छोटे मोटे काम इतने हो जाते हैं जो करने पड़ते हैं और पूरा दिन अब कैसे निकल जाता है पता नहीं चलता। एक तो ठंड होने लगी बहुत ज़्यादा, एक मतलब दिन भी बहुत छोटा होता है और बच्चों के काम भी बहुत हो जाते हैं। कभी ईशू की कंघी करो, कभी गुड्डू की कंघी करो, कभी उनके कपड़े वगैरह इधर रखो, छोटे मोटे ही, और कभी चाय बनाओ, ऑफिस में जैसा काम करते हैं फिर चाय भी देनी पड़ती है उनको, ठंड का मौसम है। तो वही कह रही हूँ कि पूरा दिन का पता नहीं चलता कैसे निकल जाता है सुबह से शाम तक। सबका ही, मैं ये नहीं कहती कि मेरा ही आप बोलते भी हो कि तुम ज़्यादा काम करती हो या कुछ, ऐसा कुछ नहीं है। काम तो सभी करते हैं, आप भी काम करते हो, हम भी काम करते हैं, और सबका काम करके ही चलता है पूरा दिन। और सभी लेडीज़ का है, मैं तो सबके बारे में ही बोलती हूँ कि छोटा दिन होता है, पूरा दिन कैसे निकल जाता है पता नहीं चलता।
तो जी बज गए हैं चार और ईशू हो गई है तैयार। अब ईशू को जाती हूँ मैं छोड़ने के लिए ट्यूशन, है ना, ईशू को ट्यूशन जाना और पूरी फिट है ऊपर से नीचे तक। जूते और देखना उस दिन तक जुत्ती लाए ना तो जुत्ती पहनी, जूते एक दिन नहीं पहरे हैं। अब दिन में भी यूं सोचा रात को भी मैं पहन कर ही सो जाऊं, चप्पल भी नहीं पता उस दिन तक तो इसकी कहाँ है, हम ही नहीं पहन रखी ना, तोड़ कर छोड़ देगी आई लाइट ही आने जाने के लिए, है ना। तो जी मैं इसको जाती हूँ छोड़ने ट्यूशन और बस वीडियो को रोकूंगी अब यहीं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो फिर मिलते हैं एक और नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
बाय बाय।
चलो भाई।